नीड़ा चोप्रा ने बुड़ा पेस्ट में चल रही वर्ड एटलेटिक्स चैंपियंशिप में जैवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीत कर इतिहास रच दिया उन्होंने दूसरे राउंड में 88 दशलव एक साथ मीटर के थ्रो के साथ गोल्ड मेडल पर कबज़ा जमा लिया इसी के साथ वो वर्ड एटलेटिक्स चैंपियंशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतिय बन गए है इस जीत के बाद उनके आवाज पर खुशी का महौल था जीत की खबर सुनते ही लड़ू बटने का सलसला शिरू हो गया बेटे की जीत पर पता ने क्या कुछ कहा सुनिये हमारे पूरे हिंदुस्तान के लिए हेमारे पूरे देश के लिए पूरे इंदुस्तान के लिए ही बहुती खुशी का दिन है कि completely losing § जैसा सोटा था उसके अनुरों कोर्ड मैटलासी भी किया बहुत अच्छी क्यारियां थी हुए और हमें उम्मीद भीचे के वह बेटर करेगा और उस पर वह खरा उतरा अब क्या कुछ रहने वाली है जी अब बढ़ी तरफ से पूरी त्यारियां रखेंगे अब लोग अभी उसके तीन चारि मेंट बसे हैं उसके बाद जब कि इंडिया आएगा बड़ा खुसी से मनाएंगे सब कुछ नीरत चोपड़ा की सुपलद्धी पर उन्हें देश भर से बढ़ाईयां मिल रही है लजीत पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने भी ट्वीट कर खुशी जाहिर की उन्हें ने कहा कि प्रतिभाशाली नीरत चोपड़ा उत कृष्टता का उधारन है उनका समर्पन, सटीकता और जुनून उन्हें नाकेवल एटलेटिक्स में चैंपियन बनाता है बलकि पूरे खेल जगत में आध्वते उत कृष्टता का प्रतीक बनाता है वर्ड एटलेटिक्स चैंपियंशिप में गोल्ड जीतने के लिए उन्हें बधाई उतरवदेश की सियन योगी अधितनात में भी ट्वीट कर खुशी जाहिर की उन्होंने लिखा कि बधाई हो नीरच चोप्रा वर्ड एटलेटिक्स चैंपियंशिप में आपके अबगुतपुर्व अठाची दशलव एक साथ मीटर थ्रो के कारण आप डायमेंड लीग ट्रोफी विश्व चैंपियंशिप स्वन और अलम्पिक स्वन जीतने वाले पहले भारतिय बन गए आपकी उबलब्धियां पूरे देश की भावना को उपर उठाती है प्रतेग भारतिय गर्फ और प्रेड़ना से सात्वे आस्मान पर है जय हिन वहीं हर्याना के सीम ने भी नीरत चोप्रा को बधाई दी है उन्होंने ट्वीट कर लिखा भारत के चमकते सितारे को मेरी हार्दिक बधाई नीरत चोप्रा जिन्होंने वर्ल्ड एतलेटिक्स चैंपियंशिप में स्वन पतक जीतने वाले पहले भारतिय एतलिक बन कर एक बार फिर इतिहास रचा है 88 दौशलव एक साथ मीटर के शांदार भाला फेक के साथ रिकॉर्ड तो दिया हम सभी को आप पर पिहत्गर्व है नीरत चोप्रा की इस जीप पर खेल मंत्री अनुराग ठाको ने भी बदाई देते हुए क्या कुछ कहा सुनिए सभी भारत वासियों की और से नीरत चोप्रा को बहुत बदाई एक पर फिर करके दिखाया है गोल्डन बॉइ ऑफ अथलेटिक्स ने स्वर्ण पदक भारत के लिए वर्ल्ड अथलेटिक चैंपिन्शिप में जीतना और यही नहीं इस से पहले भी एशियन गेम्स हो कॉमन वेल्ट गेम्स हो टोकियो अलम्पिक्स हो चैंपियन लिग टाइटल हो अंडर ट्वंटी का टाइटल हो एशिन चैंपिन्शिप हो हर जगा निरच उपड़ा ने गोल्ड मैडल जीता यह बहुत बड़ी उपलब्दी अथलेटिक्स के ख्षेत में भारत की है और मुझे प्रसंता इस बात की है कि ना केवल निरच बलकि पहले चे खिलाडियों में हमारे तीन खिलाडियों का नाम आया है पांचवे नमबर पर किशोर जेना ने तो छटे नमबर पर चेवे नमबर पर मनु डीपी ने भी शांदार परदर्शन किया ये शुरुआत है भारत की ये पिछले कुछ महिनों में या पिछले कुछ वर्षों में आप देखोगे भारत ने एक के बाद दूसरे खेल में शांदार परदर्शन किया है और सपश्ट और पर नज़र आता है कभी रेस्लिंग, बॉक्सिंग, शूटिंग, आर्चरी, चेस और अब चैवलिन, अथलैटिक्स में और 4x400 में भी महारे खलाडियों ने बहुत अच्छा परदर्शन अथलैटिक चैंपिन्शिप में किया अन्य खेलों में इससे दिखता है कि कैसे भारत में खेलों का वातवरन बना है और माननी परदान मंतरी मोदी जी ने जो खेलों का बजट भी तीन गुना जादा किया टॉप जैसी योजना चलाई, खेलो इंडिया योजना चलाई, खेलो इंडिया सेंटर्स को ले, नैशनल सेंटर अफ एक्सिलेंस को ले, इनसे खिलाडियों को सुविधाएं भी बड़ी और खिलाडियों ने भी शांदार परदर्शन करके देश के लिए मैडल जीते हैं, मेर यहाएं सेंटर्यों आप मेडल जीते हैं, म